हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह स्वागत करता हूं आपका Pragati Coaching Centre Almora में। दोस्तों आज मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूं Uttarakhand के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। जो आज का पहला प्रश्न है वो है, उत्तर प्रदेश के कितने जिलों की सीमा Uttarakhand से लगती है? ऑप्शन आपका पाँच, छः, सात और आठ। तो दोस्तों जो उत्तर प्रदेश के कितने जिले जो हैं आपके Uttarakhand राज्य को स्पर्श करते हैं, तो कितने जिले हो जाएंगे आपके? सात जनपद। कौन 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 से हो गए आपके? सहारनपुर, सहारनपुर हो गया आपका, और कौन सा हो गया? मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर और बिजनौर, मुरादाबाद और कौन सा हो जाएगा? पीलीभीत, बरेली और कौन सा आपका? रामपुर। ये जो सात जनपद हैं उत्तर प्रदेश के, ये किसको स्पर्श करते हैं आपके? Uttarakhand जन Uttarakhand राज्य को। और कौन कौन से हैं उत्तर प्रदेश के जो ये जिले हैं? एक हो गया आपका सहारनपुर, दूसरा हो गया मुजफ्फरनगर, तीसरा हो गया बिजनौर, चौथा हो गया मुरादाबाद, पांचवा हो गया पीलीभीत, छठा हो गया बरेली और सातवां कौन सा हो जाएगा? रामपुर। और अगर बात करेंगे हम Uttarakhand के कितने जनपद जो है आपके उत्तर प्रदेश राज्य को स्पर्श करते हैं, तो कितने जनपद हो जाएंगे आपके? पांच जनपद। कौन कौन से जिले हैं वो पांच? एक है आपका देहरादून, देहरादून, दूसरा आपका हरिद्वार, हरिद्वार, तीसरा हो जाएगा पौड़ी, चौथा हो जाएगा नैनीताल और पांचवा कौन सा हो जाएगा आपका? यूएस नगर, उधम सिंह नगर। जो पांच जिले हैं Uttarakhand के, ये आपके किसको स्पर्श करते हैं? ये उत्तर प्रदेश को स्पर्श करते हैं और उत्तर प्रदेश के सात जनपद जो हैं आपके Uttarakhand राज्य को स्पर्श करते हैं। अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, निम्न में से कौन सा स्थल कैलाश मानसरोवर से सबसे कम दूरी पर स्थित है? कौन सा स्थल पूछ रहा है और ऑप्शन दिया है आपका Mayawati Ashram, नारायण आश्रम, अनासक्ति आश्रम या तवाघाट आश्रम। तो दोस्तों इनमें से जो आपका सबसे नज़दीक की दूरी में है आपका कौन सा हो जाएगा आपका? नारायण आश्रम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, नारायण आश्रम। और बात करेंगे नारायण आश्रम की, तो ये कहाँ पर स्थित है आपका? धारचूला में स्थित है। और जो धारचूला है किस जनपद में है आपका? पिथौरागढ़ जनपद में ये आपका स्थित है। और जो नारायण आश्रम की स्थापना धारचूला में हुई थी, कब हुई थी आपका? 1936 में, 1936 में जो है आपका नारायण आश्रम की स्थापना कहाँ पर हुई थी? धारचूला में हुई थी। और बात करेंगे कैलाश मानसरोवर की, तो ये पिथौरागढ़ के जो आपका लिपुलेख दर्रा है, लिपुलेख दर्रे से होकर आपका तिब्बत में जाती है। और ये कितने दिन की यात्रा रहती है आपका? 40 दिन की ये यात्रा रहती है। और जो आपका आ, कौन कौन से महीने में ये आपका कैलाश मानसरोवर की यात्रा की जाती है? जून से जून से जो है आपका सितंबर तक का जो रहता है ये महीने, इन महीनों में जो है आपका कैलाश मानसरोवर की यात्रा की जाती है। अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न, वांडरिंग इन द हिमालय किसकी पुस्तक है? ऑप्शन है आपका E Gardner, William Trail, P Barron या हेनरी रैमजे। तो दोस्तों जो वांडरिंग इन द हिमालय पुस्तक है किसकी है आपका? हेनरी रैम सॉरी पी बैरन की, ऑप्शन सी पी बैरन की। और पी बैरन वही व्यक्ति हैं जिन्होंने किसकी खोज की थी आपका? नैनीताल, नैनीताल जनपद की खोज की थी। और कब की थी? 1841 में, 1841 में जो है आपका पी बैरन ने नैनीताल की खोज की थी। और इनकी पुस्तक कौन सी आपका? वांडरिंग इन द हिमालय। अगला प्रश्न है, मंगलेश डबराल को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ सतानवे, दो हज़ार, दो हज़ार बारह और 2020 को। तो दोस्तों बात करेंगे अगर मंगलेश डबराल की तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला आपका? सन 2000 में। और जो इनका जन्म हुआ था कब हुआ था? 1948 में, उन्नीस सौ उनचालीस में। कहाँ पर हुआ था आपका? टिहरी में हुआ था। और जो इनकी मृत्यु हुई थी कब हुई थी? 2020 में, आज से 3-4 साल पहले। इसलिए भी ये आपका ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो है आपका कौन मंगलेश डबराल हैं, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? तो कब मिला आपका? 2000 में। और इनका जन्म कब हुआ? ये जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में, कहाँ पर? टिहरी में। और इनकी मृत्यु कब हुई आपका? 2020 में। अगला प्रश्न है, अल्मोड़ा के बारह मंडल परगने में कौन सी बोली बोली जाती है? ऑप्शन है आपका खसपरजिया बोली, पछाई बोली, दनपुरिया बोली या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो अल्मोड़ा के बारह मंडल क्षेत्र है या बारह मंडल परगना है, वहाँ पर कौन सी बोली बोली जाती है? वहाँ पर खसपरजरिया बोली बोली जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन अ, खसपरजरिया बोली। और बात करेंगे अगर पछाई बोली की, तो ये पछाई बोली अल्मोड़ा के पाली पछाऊ क्षेत्र में बोली जाती है। और बात करेंगे दनपुरिया बोली की, तो दनपुरिया बोली जो है आपका अल्मोड़ा क्षेत्र में बोली जाती है। अगला प्रश्न है, छठा प्रश्न, कोटद्वार नगर निगम कब बना? ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पिचानबे, दो हज़ार दस और 2017। तो दोस्तों जो कोटद्वार नगर निगम बना है, कौन सा कोटद्वार नगर निगम, ये कब बना आपका? 2017 में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी 2017 में। और इससे पहले क्या था आपका? कोटद्वार क्या था? नगर पालिका थी। और जो ये कोटद्वार नगर पालिका थी दोस्तों, ये आपका कब बनी थी आपका? उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन में जो है आपका कोटद्वार नगर पालिका बना। और जो नगर निगम बना कब बना आपका? 2017 में। और ये किस नदी के किनारे स्थित है आपका? ये खोह नदी पड़ती है दोस्तों। ये खोह नदी के किनारे कौन सा स्थल स्थित है आपका? कोटद्वार। क्वेश्चन आ गया, कोटद्वार किस नदी के किनारे है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? खोह नदी। और कोटद्वार नगर पालिका कब बना? तो ये आपका कब बना? उन्नीस सौ इक्यावन में। और ये नगर निगम कब बना कोटद्वार? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2017 में दोस्तों। अगला प्रश्न है, पाताल रुद्रेश्वर गुफा की खोज कब हुई? ऑप्शन आपका 1990, उन्नीस सौ तिरानबे, उन्नीस सौ पिचानबे और उन्नीस सौ अठानबे। दोस्तों जो पाताल रुद्रेश्वर गुफा है इसकी जो खोज हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरानवे में जो है आपका पाताल रुद्रेश्वर गुफा की खोज हुई थी। और जो पाताल रुद्रेश्वर गुफा है इसकी खोज चौदह वर्षीय बालक ने की थी और ये किस जनपद में स्थित है? कभी क्वेश्चन आ जाता है तो ये आपका चंपावत जनपद में स्थित है। कहाँ? चंपावत जनपद में। कौन सा? पाताल रुद्रेश्वर गुफा। और इसकी खोज कब हुई थी आपका? उन्नीस सौ तिरानवे में, नाइनटीन नाइन्टी थ्री में। अगला प्रश्न है, दुर्योधन मंदिर उत्तरकाशी के किस क्षेत्र में स्थित है? ऑप्शन है आपका रवाई क्षेत्र में, मोरी नोटवार क्षेत्र में, खरसाली क्षेत्र में या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो ऑप्शन है ये आपके तीनों जो आपका ऑप्शन है ये कहाँ के हैं आपके? ये उत्तरकाशी जनपद में पड़ते हैं। रवाई क्षेत्र हो गया, मोरी नेटवार क्षेत्र हो गया और खरसाली, ये तीनों जो क्षेत्र हैं आपके कहाँ हैं? आपके उत्तरकाशी जनपद में है। और जो दुर्योधन मंदिर है ये उत्तरकाशी के कहाँ पर स्थित है आपका? रवाई क्षेत्र में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ओ राइट आंसर क्या है आपका? रवाई क्षेत्र। अगला प्रश्न है, रेशम वस्त्र बनाने का कार्य किस चंद शासक द्वारा किया गया? सॉरी कहाँ है? रेशम वस्त्र बनाने का कार्य किस चंद शासक द्वारा किया गया? ऑप्शन आपका पूर्णचंद, इंद्रचंद, आत्माचंद और सोमचंद। तो दोस्तों रेशम के वस्त्र बनाने का जो कार्य प्रारंभ किया था किसने किया था आपका? इंद्रचंद ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option B Indrachand. कौन सा रेशम वस्त्र बनाने का कार्य किसने प्रारंभ किया था आपका? इंद्रचंद ने। अगला प्रश्न है, हैडा खान बाबा मन, बाबा का मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन आपका गोला नदी, काली नदी, पिंडर नदी और रामगंगा नदी। तो दोस्तों जो आपका हैडा खान जो बाबा का मंदिर है यह आपका किस नदी के किनारे स्थित हो जाएगा? आपका गोला नदी के किनारे। और जो हैडा खान बाबा है ये आपका कहाँ पड़ते हैं? आपके नैनीताल, जो आपका नैनीताल जनपद है वहाँ पर आपका हैडा खान का मंदिर भी है और हैडा खान बाबा का भी मंदिर है। और नैनीताल में ही कौन सी नदी बहती है आपकी? गोला नदी बहती है। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन आया था जो हल्द्वानी शहर है किस नदी के किनारे है, तो कौन सा था आपका? गोला नदी राइट आंसर था। और जो आपका हैडा खान बाबा का मंदिर है ये किस नदी के किनारे हो जाएगा आपका? गोला नदी के किनारे हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में यहीं पर समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।